हेलो दोस्तों, जैसा कि आपने थंबनेल में देखा सेम इस तरीके का ID card design हम लोग MS Word में करने वाले हैं। तो आप हमारे चैनल पर नहीं हो तो हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लाइक अपने दोस्तों तक शेयर करना ना भूलें। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए नॉर्मली आपको MS Word को ऑन कर लेना है और जब आप MS Word ऑन करते हैं तो बाय डिफॉल्ट यहाँ पे ए फोर पेज साइज रहता है, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग एक ट्रिक भी लगाने वाले हैं जिसका उपयोग करके आप जल्द से जल्द, आपको ग्राफिक डिजाइनिंग नहीं करना होगा, आप जल्द से जल्द अपने ID card को डिजाइन कर सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले काम हम लोग यहाँ पे पेज सेटअप का करेंगे। तो इसके लिए क्या करना है, पेज लेआउट में आपको आना है और यहाँ पे एक ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा साइज, तो इस पे आपको क्लिक करना है। और जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे एक ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा मोर पेपर साइजेस, तो इस पे आपको क्लिक करना है। और यहाँ पे पेपर वाले ऑप्शन जो देख रहा है यहाँ पे आपको क्या करना है, आपको नॉर्मली विथ के जगह पे यहाँ पे 2.0 कर देना है कुछ इस तरीके से, एंड हाइट में आपको क्या करना है कि 3.5 कर देना है, ठीक है, कुछ इस तरीके से 3.5 कर लेना है। और यहाँ पे मार्जिन वाला जो ऑप्शन है इसमें सभी को क्या करना है कि आपको जीरो कर देना है, ठीक है, कुछ इस तरीके से सभी को इनके हटा के आपको जीरो कर देना है, ठीक है, कुछ इस तरीके से यहाँ पे आपको जीरो कर देना है। और देख सकते हैं ये आपका ID card का यहाँ पे प्रीव्यू देखने को मिल जाएगा पेज का। तो यहाँ पे नॉर्मली ओके करना है। तो ये देख सकते हैं ये आपके ID card के पेज का साइज है, ठीक है। तो इसको थोड़ा सा हम लोग जूम कर लेते हैं, ये आपको प्रॉपर देखने में ठीक लगे, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से ये आपका ID card का यहाँ पे आ जाएगा। तो इसमें हम कोई भी डिजाइन करने वाले नहीं हैं, इसका डिजाइन हम ऑलरेडी डाउनलोड करके रखे हैं। तो इस वीडियो का पर्पस यही है कि हम लोग MS Word के अंदर डाउनलोडेड वाला डिजाइन को कैसे अप्लाई करके ID card को बना सकते हैं, ठीक है। तो ये जो पिक्चर हम इसमें यूज कर रहे हैं वो हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा, तो आप टेलीग्राम चैनल पे जाके उस पिक्चर को डाउनलोड कर सकते हैं आसानी से, ठीक है। तो यहाँ पे नॉर्मली पिक्चर वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, इंसर्ट में आना है और पिक्चर वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। देख सकते हैं ये बैकग्राउंड को हमने गूगल से डाउनलोड करके रखा है, ऐसा ही और यहाँ पे आपको बैकग्राउंड देखने को मिल जाएगा। तो ये सब बैकग्राउंड हम गूगल से डाउनलोड करके रखे हैं। तो अगर आप ये डाउनलोड करना चाहते हैं तो मेरे टेलीग्राम चैनल से आप जाके आसानी से वहाँ से ले सकते हैं। टेलीग्राम का लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आपको नॉर्मली इंसर्ट पे क्लिक करना है तो आप इसको भी यूज कर सकते हैं। तो ये भी पिक्चर को आप मूव नहीं हो रहा तो नॉर्मली इस पर राइट क्लिक करना है और रैप टेक्स्ट पे क्लिक करना है और यहाँ पे इन फ्रंट टेक्स्ट करना है और कुछ इस तरीके से इसको यहाँ पे आप ला के सेट कर सकते हैं। तो ये देख सकते हैं कि ये यहाँ पे हो गया, लेकिन ये पिक्चर हमारा यहीं तक सेट हुआ है। ऊपर में का कलर करना है तो ऊपर में पेज का जो कलर करना है नॉर्मली डिजाइन टैब पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे एक आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा पेज कलर, ठीक है। तो सेम यही कलर का आपको पेज यहाँ पे कर देना है, कुछ इस तरीके से देख सकते हैं ये दोनों आपका मैचिंग मैचिंग हो गया, ठीक है। तो अब ये देखने में कूल लग रहा है, ठीक है। इसके बाद नॉर्मली यहाँ पे पिक्चर लगाना है तो इसके लिए क्या करना है, इंसर्ट में आपको आना है, इंसर्ट में यहाँ पे आपको शेप्स लेना है और यहाँ से कुछ इस तरीके से यहाँ पे एक रेक्टेंगल ड्रॉ करना है, ठीक है। कुछ इस तरीके से यहाँ पे रेक्टेंगल ड्रॉ करना है, इस तरीके से ये रेक्टेंगल को ड्रॉ कर लेना। और यहाँ पे आउटलाइन वाले ऑप्शन में क्या करना है कि आपको यहाँ पे आउटलाइन देना है, लेकिन हमको थोड़ा सा पतला हुआ आउटलाइन देना है, ठीक है। और वो ब्लैक कलर का आउटलाइन देना है, तो यहाँ पे ब्लैक कर देना है। और शेप फील्ड में जाना है और यहाँ पे पिक्चर वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है।
और यहाँ से जो भी ID card में आप पिक्चर देना चाहते हो उस पिक्चर को सिलेक्ट कर लेना है। नॉर्मली आपको क्लिक करना है और इस तरीके से यहाँ पे अपने पिक्चर को इंसर्ट कर लेना है। तो जैसे ही आपका पिक्चर इसमें इंसर्ट हो जाए, इसके बाद क्या करना, थोड़ा सा इसको आप ऊपर में भी कर सकते हैं कुछ इस तरीके से। एंड इसके बाद क्या करना, ऊपर में आपको टेक्स्ट लिखना है, तो कुछ इस तरीके से इंसर्ट में जाना है और यहाँ पे शेप्स वाला ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे टेक्स्ट बॉक्स को लेना है और कुछ इस तरीके से यहाँ पे टेक्स्ट बॉक्स को ड्रॉ करना है और इसमें जो भी आपको टेक्स्ट लिखना है वो फटाफट से लिख लेना है। तो जैसे हम यहाँ पे Sharda Computer लिख रहे हैं, इस तरीके से Sharda Computer लिख लेना है। इसके बाद इसको सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है। कुछ इस तरीके से कंट्रोल लेकर के पूरे टेक्स्ट को आपको सिलेक्ट कर लेना है। एंड इसके बाद होम टैब में आपको आना है और इसका क्या करना है कि साइज को आपको कम कर देना है, ठीक है। कुछ इस तरीके से इसके साइज को आपको कम कर देना है। इस तरीके से ये हो जाएगा, देख सकते हैं कि इसका प्रीव्यू यहाँ पे है। एंड इसके बाद क्या करना है, फॉर्मेट वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है और सेव फील में आपको नो फिल एंड आउटलाइन में आपको क्या करना है कि नो आउटलाइन क्लिक कर देना है, ठीक है। कुछ इस तरीके से ये हो जाएगा। और इसके पीछे में जो भी आपको कलर देना है, तो अगर आउटलाइन आप रखते हैं तो इसमें ऑटोमेटिक कलर यहाँ पे फिल हो जाएगा, ठीक है। तो इसमें अगर आपको आउटलाइन रखना है तो आप अपने अकॉर्डिंग इसमें आउटलाइन रख सकते हैं। और इसमें इस टेक्स्ट का जो भी फॉन्ट देना चाहते हैं इस तरीके से इसको सिलेक्ट करना है और होम में आ जाना है और इसको बोल्ड करना है, तो कुछ इस तरीके से आप इसको बोल्ड कर सकते हैं। अगर इसमें थोड़ा सा कर्सिव स्टाइल देना है तो आप यहाँ से कर्सिव स्टाइल भी दे सकते हैं कुछ इस तरीके से। तो कुछ इस तरीके से यहाँ पे अपने टेक्स्ट को लिख लेना है। एंड इसके बाद क्या करना है, इधर में हमको ID card लिखना है, ठीक है। ID card इधर में कुछ इस तरीके से लिखना है, तो क्या करना है, इसी का कंट्रोल डी करके डुप्लीकेट कर लेना है, ठीक है। और इसके टेक्स्ट को क्या करना है, एडिट कर लेना है, ठीक है। तो क्या करना है, बैक एस्केप की मदद से आपको इरेज कर देना है और आपको यहाँ पे अपना टेक्स्ट लिख लेना है कुछ इस तरीके से यहाँ पे लिख लेना है। एंड क्या करना है, इसी टेक्स्ट को कुछ इस तरीके से आप रोटेट कर सकते हैं, कुछ इस तरीके से इसको घुमा सकते हैं, ठीक है। ये वाला जो नोक है इसको पकड़ के आपको क्या करना है, घुमा लेना है और इस तरीके से यहाँ पे इसको ला के रख देना है, ठीक है। एंड फिर क्या करना है, इसको कंट्रोल लेकर के आप सेलेक्ट कर सकते हैं और इसका साइज को आपको और कम कर देना है और इसका कलर जो है आप यहाँ से इसको रेड कर देंगे, ठीक है। कुछ इस तरीके से रेड कर देंगे तो ये देख सकते हैं कि कुछ इस तरीके से ये देखने में लग रहा है। एंड इसके बाद क्या करना है, इसको परफेक्टली यहाँ पे आप इसको ला के रख सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ पे इसको कर देना है। एंड इसके बाद इसमें जो भी आपको लिखना है, जैसे name, father's name, mother's name वगैरह, जो भी डिटेल्स आपको इसमें फिल करना है, फिर से आपको इंसर्ट टैब में आना है, टेक्स्ट बॉक्स लेना है यहाँ से, ठीक है। टेक्स्ट बॉक्स लेना है और जो भी आपको लिखना है वो फटाफट से आप लिख के आप अपना डिजाइन ID card का यहाँ पे कर सकते हैं। ये आपका ज़्यादा टाइम नहीं लेते हुए वीडियो को फास्ट फॉरवर्ड कर देते, आप स्टेप बाय स्टेप देख के आप यहाँ पे ID card को डिजाइन कर सकते हैं। उम्मीद है कि आपको इस वीडियो से काफी मदद मिला होगा। तो ऐसे और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब किया, लाइक किया, अपने दोस्तों तक शेयर करना ना भूलिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।